So, अब देखो यार, अगर आपने Oppo Reno7 लिया है, या फिर Oppo Reno7 Pro लिया है, तो इनके अंदर कुछ important settings है, जैसे कि हम कोई भी laptop purchase करते हैं, तो उसको setup करना पड़ता है, या कोई भी हम mobile phone purchase करते हैं, तो उसको setup करना पड़ता है, तो setup के अंदर जितने भी settings आते हैं, वो बहुत ही important होते हैं एंद थोड़े से easy भी होते हैं जिनकों की समझना आपके लिए बहुत ही important है ताकि आप अपने like mobile phone को as a long time use कर सके तो चलिए आज के इस वीडियो को start करते है दिन इस वीडियो में मैं आप सभी को बता हुआ कि Poco like अगर आपने Oppo Reno 7 लिया है या फिर आ अपने Oppo Reno like 7 Pro लिया है तो आपको कौन कौन से settings को करना चाहिए कौन कौन से settings आपके लिए बहुत important है तो चलिए आज के इस वीडियो को start करते हैं अब देखो यार अगर आप इन settings को कर ले तो अनो तो आपका phone इतना smooth चलेगा कि क्या ही कहना और आप अपने phone को बहुत से settings को enable करना चाहिए तो यहाँ पर हम सबसे पहले बात करेंगे color scheme की यह बहुत बड़ा लाइक आज के डिट में यह बहुत बड़ा setting है अगर mobile phone के हिंसे से देखा जाए तो यह बहुत ही चोटा setting है बट अगर ऐसे देखा जाए तो यह बहुत ही बड़ा setting है तो यहाँ पर आपको color scheme को ढूणने के लिए कुछ नहीं करना है, आपको simply यहाँ पे display वाले option पे click कर देना है, इसके बाद यहाँ पे आपको एक option मिलगा color scheme का, तो आपको simply इस पर click कर देना है, दनगाइस से आप इस पर click करेंगे, यहाँ पे आपको बहुत सारे options मिलते हैं, मतलब कि हद से ज़्यादा use कर रहे हैं, तो इसमें क्या होता है ना कि हमारे eyes पे बहुत ज़्यादा दिक्कात आती है, बहुत ज़्यादा problem आता है, कई बार तो आशू गिरने लगते हैं, तो इसके लिए आप यहाँ पे क्या कर सकते हो, custom पे कर सकते हो, default पे कर सकते हो, warm पे कर सकते हो, और आप अपने eyes के हिसाब से color adjustment कर सकते हो, तो यहाँ पे मैं cool पे कर देता हूँ, क्योंकि यह खुद से color adjustment करेगा, तो हमारे लिए better होगा, अब इसना कर लेने के बाद इस setting को यहीं से छोड़ देना है, आपको back आजनायन देन गाईस, जैसे आप back आओगे, आपको second setting जो करना है, अब देखो यार, आप कोई भी phone ले रहो हो, तो उसके अंदर developer option का enable होना बहुत ही important है, आप developer option के बार में आप सभी को बहुत ही अच्छे से पता होगा, या अगर आपके पास, आपके पास कोई नया smartphone है, ओपो का है, तो नया ही होगा ना, यार, तो यहाँ पर आपको जो है, अपने ओपो Reno6 के, या फिर लाइक, ओपो Reno7 Pro, या फिर 7 है, तो उसके वर्जन पर 6 साथ टाइम आपको क्लिक करना है, यार, देखो, यहाँ पर आपका developer option open हो जाएगा, याँ जैसे developer option open हो जाता है, तो आपको यहाँ पर search box पर क्लिक करके, developer option यहाँ पर search कर लेना, आप चाहो तो settings में जाकर ढूंड सकते हो, settings में आपको बता देता हूं कहाँ पर मिलेगा, यहाँ पर आप आओगे तो यहाँ पर आपको additional settings मिलेगा, इसमें आपको जो आपका developer option देखने को मिल जाएगा, अब देखरो यहाँ पर developer option हो रहा है, तो हम इस पर click करते हैं, यहाँ पर देखो यार कि यहाँ पर बहुत सारे options आते हैं, तो बहुत सारे लोग confused रहते हैं, कि इनमें कौन सा setting करना है, तो चलो मैं आपको बता देता हूं कि आप इनमें कौन सा setting करोगे, तो अब देखो यार, यहाँ पर देखो एक option आपको मिलेगा है smallest visit का, लेकिन यहाँ पर इसको कहते हैं, यहाँ पर देख सकते हो, इसका full like short name होता है DPI, तो इस DPI को अगर आपके mobile phone में जितना दिया गया हो, उसको छेड़ छाड मत करना, अगर आप इसको जदा बढ़ा देते हो, या फिर जदा घटा देते हो, तो इससे आपके mobile phone का skin पुरा black हो जागा, आपका mobile phone काम करना बंद कर देगा, तो यह जितना पर है, उतना पर रहने देना, उसके उपर में आप देखे होगे, तो एक option में लेगा आपको थोड़ा सा उपर, यहाँ पर देख सकते हो, एनिमेटर लाइक during skill, और उसके बाद transaction animation skill, विंडो animation skill, अब इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है, कि आपका जो भी application आप open करते हो, यह कितना जल्दी open होता है, या फिर जो आप जब भी आपना लाइक स्क्रोल करते हो, वो कितना जल्दी open होता है, तो आप इसको लाइक इस पर अगर आपका slow होता है, तो आप मैंने one पर करका रखा है, आप zero पर भी कर सकते हो, या इसको off ही कर सकते हो, मतलब आपके उपर है कि आपका mobile phone का performance कैसा है, तो आप चेक कर लेना, जैसा performance हो उसकर आप से रख लेना, इसमें एक और बहुत important setting होता है, वो यहाँ पर होता है background process limit का, अब यहाँ पर देखा हम एक साथ बहुत सारे multitask करते हैं, जैसे कि mobile phone में हम बहुत सारे apps को use करते होते होते हैं, जैसे कि हमारा mobile phone बहुत slow हो जाता है, तो आप यहाँ पर background process वाले setting को enable कर सकते हैं, इसी में कहीं होता है, अभी में जल्दी हो तो मिल नहीं रहा, बट इसी में होता है, आप चाहो तो background process वाले settings को enable कर सकते हो, अगर चाहँ आप बात करते हैं like next setting, तो देखे यार, जब भी हम कोई भी phone लेता है ना, इसको आपने open कर लिया, उसके बाद एक बार अपने phone को restart करके तब setup करना, ताकि आपके mobile phone का life बढ़ जाए, तो यहाँ पर देखो एक factory, जैसे additional setting में आऊगा तो यहाँ पर आपको एक factory reset का option मिलेगा, तो आप इस पर भी click करके reset कर सकते हो अपने phone को, लेकिन अगर आपमें वहाँ पर नहीं मिलता है, तो आप about phone में चले आना, और यहाँ पर आप देखोगे, तो यहाँ पर आपको एक factory reset का option मिल जागा, तो यहाँ सभी भाई आप जो है अपने phone को reset कर सकते हैं, तो वाईस यह थे कुछ चार settings, and last settings के अगर मैं आपको बाद करूँ, तो last settings उतना ही जदा important है, जितना जदा आपका mobile phone, या जितना जदा आपका पैसा, वो है security status, अब बहुत बार क्या होता है कि हम security, यार मैं क्या बहुर रहा हूँ, अगर आपका security, mobile phone का security, अगर कमज़ो रहे न, Oppo Reno 7 है, या फिर Oppo Reno 7 Pro, अगर आपके mobile phone का security कमज़ो रहे न, तो यह समझे न, कि आप उसमें कोई भी important चीज़ नहीं रख सकते हो, जैसे कि हम यहाँ पे अभी जो है like phone पे, Google पे, यहाँ पे, और मैं करने वाला हूँ बहुत ही जल्दी, तो आप इसको check कर लेना भाई लोग, और इसको जरूर करते रहे न, क्योंकि यह बहुत, यह चार मैंने settings बता है न, इन में से सबसे दा important यही है, अगर आप online payment करते हो, आप सब्सक्राइब करता हूँ तो जरूर सब्सक्राइब किजएगा, चले मिलते अगले वीडियो में, तब तक लिए इतना ही, अगला वीडियो किस टॉपिक पर चाहो तो सेयर कर सकते हो, मैं जरूर बनाऊँगा, यार क्यों नहीं बनाऊँगा, या फिर मुबाइल पर आप जरूर कमेंट किजएगा, तो चलेगा इस मिलते अगले वीडियो में, तब तक लिए इतना ही, बाबाई एंड टेक क्यार गाइस, लभी भाइल,